लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
हम कब तक इस लाश का बोझ उठाते रहेंगे?
ये क्या कह रही हो सुषमा, माँ सुन लेगी।
शरीर के सारे हिस्सों ने काम करना छोड़ दिया है, फिर भी ये बुढ़िया दुनिया छोड़ के जाने के लिए राजी नहीं है।
सुषमा, सुषमा प्लीज, सुषमा। माँ, माँ, माँ।
इंस्पेक्टर सिद्धार्थ का फोन आया था, पूछ रहे थे कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तैयार हुई या नहीं।
हम्म, उनसे कहना कि आके लेके जाएं।
जीजा जी वो।
क्या क्या कहा? जरा फिर से कहना। आरती, मैंने तुमसे कितनी बार कहा कि यहां हमारा रिश्ता सीनियर जूनियर डॉक्टर का है, समझी?
हम्म
तुम यहां प्रैक्टिस करने आई हो।
सॉरी डॉक्टर, वो आपके लिए फोन है।
कौन है?
पता नहीं जीजू, पता नहीं डॉक्टर।
क्या बेटा?
अब मजा आएगा जब दीदी की डांट पड़ेगी। अपने आप को बहुत बड़ा डॉक्टर समझते हैं।
Yes doctor Aman here.
Doctor हो तो क्या धोश जमाओगे?
Oh Neha.
पता है टाइम क्या हो रहा है?
Oh shit, घड़ी नहीं है।
हाँ हाँ, कुछ दिनों में तुम ये भी कह दोगे कि तुम्हारी कोई बीवी भी नहीं है।
नहीं, मैं मैं मैं
बकरी की तरह मैं मैं क्या कर रहे हो? मम्मी पापा पहुंचने वाले हैं, जल्दी करो।
वो मैं बस आधे घंटे में पहुंचता हूं।
सॉरी।
अगर नहीं पहुंच पाए तो अस्पताल को ही अपना घर बना लेना।
ठीक है, मेरा मतलब है मैं आ रहा हूं बाबा।
ठीक है? अच्छा, और आरती को भी साथ में लेके आना and tell her to pick up the cake.
Hello,
<laughs> Hello. <laughs>
मैंने कल एक केक ऑर्डर किया था, रेडी है क्या?
रेड्डी नहीं, हमारा नाम फिरोज भाई खड्डा वाला है।
मैंने कहा केक तैयार है क्या?
हाँ, केक तो तैयार है, लेकिन तुम देने के लिए तैयार है क्या?
क्या?
पैसा पैसा।
ओह हाँ हाँ,
हाँ आता है, अभी आता है।
वाओ, यमी। हम्म हम्म
ए छोकरी, ये क्या हो रहा है?
कुछ नहीं,
कुछ नहीं क्या, उंगली से चप चप करके खाती है। ये केक का क्रीम किधर गया?
वो वो ये केक बिना क्रीम के ज्यादा अच्छा लगता है।
अच्छा है, ये केक का चेरी किधर है?
पेट में एक्चुअली इस केक पे चेरी कुछ अच्छी नहीं लगती।
अरे केक के ऊपर चेरी अच्छा लगता है कि नहीं लगता है, ये देखने का तुम्हारा काम नहीं है, ये जानना फिरोज खड्डे वाले का काम है।
ओके सॉरी, केक लाइए।
एक हाथ से पैसा ले आओ, एक हाथ से केक ले आओ।
केशव।
लाओ ये ले आओ, फिर आओ तो घर से चेरी खा के आना।
Thank you जी। ए, अरे छोड़ो
नमस्ते। Come on baby. हाथ उठा दिया, हाथ उठा दिया।
छोड़ो।
छोड़ दो लड़की को। लड़की पे हाथ हिजड़े उठाते हैं और शक्ल से तो हिजड़ा तो लगता नहीं, हाँ बिगड़ा हुआ जरूर लगता है।
ए, मर्द बनता है साले, हाँ? एक फटका पड़ेगा ना तो तेरी सारी मर्दानगी धारी की धारी रह जाएगी, समझा? चल बढ़ जा, चल बढ़।
अरे अरे सत्यानाश जाए। ए, क्या किया तुमने? दरवाजे के अंदर बोगदा कर दिया है? तुमको कुश्ती खेलने का इतना ही शौक है तो मैदान में जाओ ना। अब इसका खर्चा कौन देगा? पैसा निकालो, नहीं तो पुलिस को बुलाकर तुमको छह महीने तक का फांसी का सजा करवाएगा।
अच्छा,
हाँ, तुम खुद पुलिस वाला है, पहले से बोलना मांगता है, नहीं दिख रहा है। जाओ दूसरा कांच भी तोड़ डालो।
वो क्या आपके रिश्तेदार थे?
शट अप सिद्धार्थ, वो मुझे छेड़ रहे थे।
अबे सुलिए में तुम्हें गुंडे छेड़ेंगे नहीं तो क्या तुम्हारी आरती उतारेंगे?
सिद्धार्थ प्लीज मजाक मत करो, एक तो देर से आए हो, ऊपर से आशिकी सूझ रही है। अब जल्दी चलो, दीदी और जीजू केक का इंतजार करते होंगे।
अरे बस बस डैड, क्या कर रहे हैं?
आ, आज तुम्हारी पहली वेडिंग एनिवर्सरी है, इसलिए नो लिमिट, पियो।
आज तो लिमिट ही क्रॉस हो गई।
बस भी कीजिए, शर्म नहीं आती आपको? आप पहले ससुर हैं जो अपने दामाद को अपने हाथों से खराब कर रहे हैं।
अरे हम ससुर दामाद नहीं बल्कि दोस्त हैं, दोस्त। और दोस्तों के बीच में क्या शर्म।
वैसे मम्मी पापा बिल्कुल ठीक ही कह रहे हैं।
हम्म, that's it.
बेटे इनकी बातों में मत आना, वरना ये तुम्हें भी बिगाड़ देंगे जैसे अपनी बेटी को बिगाड़ा है।
मम्मी क्या मैं बिगड़ी हुई हूँ?
मैं तुम्हारी बात नहीं कर रही हूँ बेटे, मैं आरती की बात कर रही हूँ। हमें तो अमन का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उसने इसे अपने असिस्टेंट की तरह हॉस्पिटल में रख लिया, वरना पता नहीं उस लड़की का क्या होता।
उसने तो अपनी जिंदगी का फैसला कर लिया है, बस अब फेरों की जरूरत है।
हम्म, मैं तो कहता हूं आप जल्दी से उसकी और सिद्धार्थ की शादी करा दीजिए ताकि उन दोनों का छुप छुप कर मिलना बंद हो जाए।
Oh shit. अरे तुम पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तैयार कर लेना, मैं आके ले जाऊंगा। हेलो दीदी।
जी हाँ, हेलो। पोस्टमार्टम की बात हॉस्पिटल में होती है, बेडरूम में नहीं, समझे ना?
या सॉरी सॉरी दीदी, सॉरी।
हम्म, तो मम्मी पापा से कह दूं कि अब बेताबी बढ़ गई है, जल्दी से शादी करवा दी जाए।
ओह thank you दीदी।
चलो पापा तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, ठीक है?
Bye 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 bye.
Oh my God, के कांटा लगा। रात बहुत हो गई है, तुझे घर नहीं जाना?
कोई बोलता है मेम साहब साफ सफाई नहीं करेगा क्या?
मैं कर लूंगी, तू जा।
आएगा। ऐसा बोलो ना मेम साहब कि आज की रात आप हस्बैंड वाइफ को हनीमून की याद ताजा करने का है। आज आप दोनों की बोर्डिंग एनिवर्सरी है ना। अंग्रेजी बरोबर बोली ना मेम साहब, क्यों साहब?
हाँ?
हाँ।
बस बस, बहुत बोलती है तू।
देवा रे देवा, अब भगवान ने जबान दी है तो बोलूंगी ना। अब देखो ना मेम साहब। अच्छा जाती है जाती है। गुड नाइट मेम साहब, गुड नाइट साहब।
Good night.
अरे बाबा, इसे क्यों भेज दिया? सारी सफाई कौन करेगा?
मैं करूंगी।
तुम?
हम्म, अभी नहीं, सुबह।
अभी?
पहली वेडिंग एनिवर्सरी है, अपनी सुहाग रात को याद करेंगे
और
और रोमांस करेंगे
और
और और और क्या, सब यहीं हॉल में कह दूं।
और इस वक्त कौन आ गया?
छोड़ो, हम दरवाज़ा नहीं खोलेंगे तो चला जाएगा।
पता नहीं कौन है, बार बार बेल बजाया जा रहा है।
जो कोई भी है बिल बजा के परेशान होकर चला जाएगा। पता है, हमें फ़ोन और मोबाइल के साथ डोरबेल को भी बंद कर देना चाहिए था। हम्म,
हम्म, देखो तो सही है कौन। हो सकता है कोई इमरजेंसी केस हो, कोई प्रॉब्लम में हो। देख लेता हूं।
कोई ज़रूरत नहीं है।
अरे बाबा एक बार देख ही लेता हूं, कम से कम फिर कोई डिस्टर्ब तो नहीं करेगा।
ओके, लेकिन जो कोई भी हो उसे बाहर से ही भगा देना।
Okay darling. ओ भाई साहब, दरवाजा खुल गया है, अब तो घंटी बजाना बंद करो। किससे मिलना है आपको?
आप ही से मिलना है डॉक्टर अमन।
मुझसे? कौन है आप?
एक फरियाद,
अरे भाई फरियादी हो तो किसी पुलिस स्टेशन जाओ, मेरे पास क्यों आए हो?
वो फरियाद आप ही सुन सकते हैं।
आपके हॉस्पिटल में अविनाश नाम के आदमी की डेड बॉडी पहुंच चुकी है, जिसका कल आप पोस्टमार्टम करने वाले हैं।
इसमें कौन सी नई बात है?
आपको पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में वही लिखना है जो सच है।
देखिए, मैंने कभी झूठ का साथ नहीं दिया है और जो सच है मैं वही लिखूंगा।
सच्चाई यह है कि उसकी मौत जहर देने से हुई है। आपकी रिपोर्ट से उसे इंसाफ मिल जाएगा।
वैसे आप ये बताइए कि आपका मरने वाले से क्या रिश्ता है?
वो मेरी जान पहचान वाला था डॉक्टर, बरसों तक हम साथ रहे हैं। मेरी बात को भूलना नहीं डॉक्टर, वरना पछताओगे, बहुत पछताओगे डॉक्टर।
अजीब आदमी था।
अजीब आदमी वो नहीं, आप हैं। तोहफा आपका इंतजार कर रहा है और आप वक्त बर्बाद कर रहे हैं।
तोहफा? कैसा तोहफा?
तोहफा।
यू? <laughs> ए, रुको नेहा, <laughs> नेहा रुको।
अमन, तुम गोला खाओगे?
नहीं,
कैरी ऑन। भैया एक ऑरेंज गोला देना।
ये क्या बदतमीजी है?
कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें तमीज़ से समझाओ तो लोगों की समझ में नहीं आती।
क्या मतलब?
मतलब ही तो समझाने आए हैं डॉक्टर अमन।
डॉक्टर, अभी तुम हॉस्पिटल जाओगे, वहाँ एक पोस्टमार्टम करोगे स्वर्गीय अविनाश की डेड बॉडी का।
लेकिन आज का पोस्टमार्टम तुम्हारे लिए थोड़ा अलग होगा, नया होगा, यानी रिपोर्ट वो बनानी होगी जैसा हम चाहेंगे।
अच्छा समझ गया। देखो, मैं रिपोर्ट वही बनाता हूं जो सच होती है।
तुम पोस्टमार्टम की सच्चाई अगर दिखाओगे तो हम तुम्हें मौत की सच्चाई दिखाएंगे। पिस्तौल छोटा है, गोली भी छोटी निकलेगी, पर धमाका इतना बड़ा होगा कि तुम्हारी खोपड़ी के छितरे उड़ जाएंगे।
फिर तुम्हारी डेड बॉडी का पोस्टमार्टम कल कोई दूसरा डॉक्टर करेगा।
और हाँ, ये बेईमानी हम तुमसे फ्री में नहीं करवाएंगे।
ये पांच लाख रुपए हैं।
पाँच लाख काम हो जाने के बाद।
बस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में थोड़ा ये लिखना होगा कि नेचुरल डेथ थी, मरने वाला अपनी मौत मरा है, समझा?
अमन, कौन थे वो लोग?
हम्म, छोड़ो नेहा, चलो चलते हैं।
नहीं बताओ ना, कौन थे वो लोग? तुमसे क्या चाहते थे?
झूठी रिपोर्ट बनवाना चाहते हैं क्या? उनके चाहने से मैं रिपोर्ट गलत बनाऊंगा?
अब छोड़ो भी अमन, कहाँ तुम उस बात को लेकर बैठ गए?
नेहा, मुझे बार बार यही सोचकर गुस्सा आ रहा है कि उनकी हिम्मत कैसे हुई जो मुझे धमकी देकर चले गए और और मैं कुछ ना कर सका।
रिलैक्स अमन, तुम एक डॉक्टर हो, गुंडों के मुंह कैसे लग सकते हो?
मैंने फैसला कर लिया है कि मैं रिपोर्ट वही बनाऊंगा जो सच है और पैसे जाकर उनके मुंह पे मारूंगा।
कैसा फैसला?
कल रात मेरे जाने के बाद पोस्टमार्टम के लिए कोई बॉडी तो नहीं आई?
Yes sir, body number three twenty two, Avinash Malhotra. Sir हमने बहुत ट्राई किया लेकिन आपका मोबाइल स्विच ऑफ था और घर की फ़ोन लाइंस भी बिजी थी, हम आपको कांटेक्ट नहीं कर सके।
हम्म,
सर कोई आदमी आपकी कैबिन में आपका इंतज़ार कर रहा है।
हाँ, मेरे कैबिन में कौन है?
Yes sir.
खुराना, एडवोकेट खुराना।
जी कहिए।
जो कहना था वो सुबह कहा जा चुका है।
मतलब?
मतलब कहानी को ज्यादा लंबा करने से लोग बोर हो जाते हैं, इसलिए डायरेक्ट क्लाइमैक्स ही सुना देता हूं। हाँ लो सुनो सुनो, सुनने में क्या हर्ज है, लो सुनो।
हेलो,
हेलो डॉक्टर अमन, तुम्हें मेरा मैसेज मिल गया होगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में थोड़ा हेर फेर करना है।
देखिए मैंने कहा ना आपको।
तुम चीखते बहुत हो डॉक्टर, और हाँ तुम्हारी बीवी बहुत चीखती है, सुनोगे उसकी चीख?
नेहा, मेरी मेरी पत्नी वहां कैसे?
ये पूछो कि मैं यहां कैसे मेहमान बन के बैठा हूं तुम्हारे घर में, लेकिन तुम्हारी बीवी ने पानी तक को नहीं पूछा। खैर मैं ही बैठा हूं, रिपोर्ट तैयार करके फोन कर देना, ओके?
देखो देखो, तुम मुझे इस तरह ब्लैकमेल नहीं कर सकते।
अरे तो फिर किस तरह कर सकता हूं? हम्म, तुम्हारी बीवी को गोली मार के। हा? मार दो गोली, शूट हर।
नहीं नेहा।
<laughs> डर गया? हम्म, हाँ, देखो मेरी तुम लोगों के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन अगर तुमने कहना नहीं माना तो गोली तुम्हारी बीवी के भेजे में घुस सकती है।
डॉक्टर साहब लो साइन करके इस झंझट को हमेशा के लिए खत्म कर दो, क्योंकि मुझे उसे फोन करके सब बताना है। जितनी देर लगाओगे उतनी देर तक तुम्हारी पत्नी पर अत्याचार होते रहेंगे।
लो।
वेरी गुड, वेरी गुड वकील साहब, समझदार है तुम्हारा पति। सिग्नेचर करके उसने तुम्हें नया जीवन दे दिया।
Yes sir.
ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, इसकी एंट्री करके पुलिस वालों को दे दो।
Okay sir. Avinash की पोस्टमार्टम रिपोर्ट? लेकिन उसका तो पोस्टमार्टम हुआ ही नहीं है डॉक्टर।
तुमसे क्या मतलब? तुम्हें जितना कहा गया तुम उतना ही करो। जाओ जाके वार्ड बॉय से कहो कि पोस्टमार्टम के लिए बॉडी तैयार करे।
वो मेरी जान पहचान वाला था डॉक्टर, बरसों तक हम साथ रहे हैं।
क्या हुआ डॉक्टर?
आरती, कल रात को लाश कब लाई गई थी?
यही कोई नौ साढ़े नौ बजे के करीब।
नौ बजे। अगर इसकी लाश यहाँ नौ बजे थी तो कल रात ये मेरे घर एक बजे कैसे आ सकती?
What's wrong doctor? Doctor Aman, doctor.
Ward number पाँच में पेशेंट को शिफ्ट कर दिया?
जी कर दिया।
Excuse me nurse, you know where Doctor Aman is? Yes.
आपको पेशेंट का ख्याल रखना चाहिए।
Yes sir.
Hello, कोई है? Open the door. Hello, कोई है? दरवाजा खोलो प्लीज। Hello, hello.
मेरे समझाने पर भी तुम्हारे पति को मेरी बात समझ में नहीं आई।
मुझे इंसाफ चाहिए। जब तक मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा मैं तुम लोगों का पीछा नहीं छोड़ूंगा। जीना हराम कर दूंगा मैं तुम लोगों का।
हेलो, बचाओ, कोई है?
क्या हुआ नेहा?
वो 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 मिला था मुझे।
वो वो कौन नेहा?
वो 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 आदमी जो हमारे घर कल रात आया था।
क्या?
हाँ, वो मुझे लिफ्ट में मिला। अजीब अजीब सी बातें कर रहा था। वो ऐसी बातें क्यों कर रहा था? तुमने उसका क्या बिगाड़ा है? क्या नाइंसाफी की है उसके साथ? बोलो अमन, बताओ ना, क्या कैसे हो सकता है?
ये कैसे हो सकता है? तुम चलो मेरे साथ।
ये कैसे मुमकिन?
यही तो मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि कैसे मुमकिन है। मेरा दिमाग मेरा दिल का साथ नहीं दे रहा। दिल कहता है कि जो देखा वो सच है, लेकिन दिमाग दिमाग कहता है कि मैं एक डॉक्टर हूं और मुझे ऐसी बातों पे भरोसा नहीं करना चाहिए।
भरोसा करना भी नहीं चाहिए अमन, लेकिन लेकिन आंखों ने जो देखा उसे झुटलाया तो नहीं जा सकता ना।
इसी वजह से तो मैं परेशान हूं। सच क्या है? वो जो कल रात हमने दरवाजे पर देखा और आज तुमने लिफ्ट में देखा, या फिर वो जो मैंने तुम्हें मॉर्ग में दिखाया था?
दोनों में से कोई एक बात ही सच हो सकती है।
फिर जो कल हमने देखा वो क्या था? आंखों का धोखा या एक सपना?
लेकिन तुम ही बोलो अमन, एक मरा हुआ इंसान दोबारा जिंदा कैसे हो सकता है? एक लाश चल फिर कैसे सकती है?
इसी सवाल के जवाब में तो मैं उलझ गया हूं नेहा, कि क्या सपना है और क्या हकीकत।
कौन कौन है वहाँ?
ओ।
क्या करते हो सिद्धार्थ?
<laughs> क्यों डर गई क्या?
और नहीं तो क्या, एक तो इतना डरावना सपना देखा था, ऊपर से तुमने डरा दिया।
ओह, इतने बड़े बेडरूम में, इतने खूबसूरत बिस्तर पर अकेली सो गई तो डरावने सपने नहीं तो क्या आएंगे?
हम्म। <laughs> Shut up, Siddharth. You're so naughty.
I am always naughty.
मुबारक हो, बड़े भाई को मारकर सारी प्रॉपर्टी छीन ली। सौतेले भाई का रोल खूब निभाया है तुमने।
<laughs> अच्छा हुआ वकील साहब कि आपने मौका पाकर मेरे बड़े भाई से प्रॉपर्टीज के सारे कागजात पर साइन करवा लिए। Thanks.
अरे वो कागजात मैंने कैसे साइन करवा लिए थे ये तो सिर्फ मेरा दिल ही जानता है।
इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। नींद उड़ी मेरा चैन गया, ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। नींद उड़ी मेरा चैन गया, ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ।
ये कैसी मेरे दिल पे मस्ती सी छा रही है, किसने ये मुझको दीवाना कर दिया। खुशबू ये कैसी मेरी सांसों से आ रही है, फूलों से जैसे दामन को भर दिया। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। नींद उड़ी मेरा चैन गया, ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। ये मौसम ये हवाएं सब मुझसे पूछते हैं, बतला दे हमको ये तुझको क्या हुआ। ये मौसम ये हवाएं सब मुझसे पूछते हैं, बतला दे हमको ये तुझको क्या हुआ। मैं कैसे ये बताऊं क्या दिल को हो रहा है, मैं तो न जानूं जाने है ये खुदा। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। नींद उड़ी मेरा चैन गया, ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ, मेरे यार से मुझको इश्क हुआ। आ, आ, आ,
चीखने की कोशिश बेकार है भैया, कमबख्त ये जहर ही ऐसा है, गले को चीर के रख देता है। सांस बंद होने से पहले आवाज बंद हो जाती है। अब अपने बड़े भाई अविनाश की सारी प्रॉपर्टी का इकलौता वारिस मैं हूं। मैं। उसकी पत्नी उसके बड़े गुणगान गाती थी, मेरा पति मेरा पति। <laughs> गया उसका पति खड्डे में।
हाँ, लेकिन अब जल्दी से लाश को जला देना चाहिए, क्योंकि अगर तुम्हारे भाभी ने शक जाहिर किया तो दोबारा पोस्टमार्टम भी हो सकता है। और यह जरूरी नहीं कि पोस्टमार्टम वही डॉक्टर करेगा और उसी हॉस्पिटल में होगा।
ओ,
हम्म
इसके पहले कि मेरी भाभी बड़े भाई की लाश पर क्लेम करे, मुझे छोटे भाई का फर्ज अदा कर देना चाहिए।
ये क्या पहना, डॉक्टर हो कि मॉडल?
Oh come on जीजू, स्टाइल है।
You and your style.
Bye.
Okay, see you around.
Jealous.
Good morning sir.
Good morning. Any calls, any appointments?
Yes sir, आपके घर से तीन बार कॉल आए हैं और शाम को चार बजे डॉक्टर शर्मा के साथ आपकी मीटिंग है।
नमस्कार डॉक्टर साहब, आप मुझे चेहरे से ना सही, मेरी आवाज़ से ज़रूर पहचान लेंगे। फोन पर बात हुई थी आपसे। वैसे विक्रम मल्होत्रा नाम है मेरा।
तो आप यहां पर अपनी जान पहचान करवाने आए हैं। जानता हूं आपको, अच्छी तरह से जानता हूं। कहिए।
मैं अपने भाई की डेड बॉडी लेने आया हूं ताकि उसका अंतिम संस्कार कर सकूं।
सॉरी, कानून के मुताबिक अविनाश की डेड बॉडी पर उनकी पत्नी का पहला अधिकार है।
मुझे कानून मत सिखाओ, मैं कानूनी दांव पे जानता हूं।
वो तो दिख ही रहा है, कानून के दलाल को अपना चमचा जो बना लिया है।
ए!
विक्रम साहब, जिसका शरीर नब्बे परसेंट जल गया हो वो अपनी जलन बुझाने के लिए चीखता चिल्लाता है। तब यह भूल जाता है कि चीखने चिल्लाने से जख्म या जलन मिटती नहीं बल्कि और बढ़ती है।
हमने इसके साथ जो भी कुछ किया है ना, उसकी आग में ये जल रहा है।
देखो डॉक्टर, वो बात अब खत्म हो चुकी है। मेरी भाभी दुखी है, इसलिए मैं अपने भैया की डेड बॉडी लेने आया हूँ।
हरगिज़ नहीं, मेरे पति की बॉडी यहीं रहेगी।
इन्हें शक है कि इनके पति अविनाश का कत्ल हुआ है, इसलिए पूरी इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ही ये उनकी चिता को अग्नि देंगे।
अरे उनकी तो नेचुरल डेथ हुई थी, पूछिए डॉक्टर साहब से, इन्होंने उनका पोस्टमार्टम किया था।
रिपोर्ट मेरे पास नहीं पहुंची और जब तक इन्हें और कानून को पूरी तरह तसल्ली ना हो जाए, बॉडी यही मॉर्ग में रहेगी।
कब तक इस पोस्टमार्टम की टेंशन में बैठे रहोगे?
तुम समझती नहीं हो नेहा, दोबारा अगर पोस्टमार्टम हुआ तो सच्चाई सामने आ जाएगी। लोग जान जाएंगे कि बिना पोस्टमार्टम किए मैंने रिपोर्ट बना दी थी और मैं फंस जाऊंगा। और फिर मेरी रेपुटेशन का क्या होगा? इतने सालों की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी और फिर मुझे जेल भी हो सकती है।
ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं सिद्धार्थ से बात करती हूँ, उसे साफ साफ बता देती हूँ कि गन पॉइंट पर जान की धमकी देकर पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार करवाई। टेंशन क्यों लेते हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। अच्छा आप जल्दी से अपना मूड ठीक कर लो, आहूजा अंकल की पार्टी में जाना है। हुँ?
अरे क्या क्या हुआ? मैं हूं भाई डॉक्टर बत्रा। तुम मुझे ऐसे देख रहे हो जैसे कोई भूत प्रेत देख लिया हो। <laughs>
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
ऐसी कोई बात नहीं है तो फिर खामोश क्यों हो भाई? सब खैरियत तो है ना? Any problem?
नहीं, नो प्रॉब्लम। वैसे डॉक्टर बत्रा, क्या आप इन बातों को मानते हैं?
इन बातों को?
वही जो आप अभी भी कह रहे थे, भूत प्रेत या फिर आत्मा।
क्या तुम मानते हो?
नहीं नहीं, मैं तो यूं ही पूछ रहा था कि ये बातें कहां तक सच हैं। Drink please.
अरे हम डॉक्टर्स को तो यही सिखाया जाता है ना, ये बातें कहानी और किताबों तक ही सच होती हैं।
Excuse me.
लेकिन सच को झुटलाया भी तो नहीं जा सकता। There are some cases in the world जिनकी गहराइयों में अगर तुम जाओ तो लगेगा कि आत्माओं का भी वजूद है। Just the science has not been able to uh, explain it.
वैसे आपका तजुर्बा क्या कहता है डॉक्टर बत्रा?
नेहा, कुछ देर के लिए अगर मेरे माथे से तुम ये साइकेट्रिस्ट का टैग हटा दो तो यही कहूंगा कि ऐसी कोई शक्ति जरूर है, बस साइंस उसे कोई नाम नहीं दे सका। और ये जरूरी नहीं कि अगर साइंस ने किसी बात को साबित ना किया हो तो उस बात का वजूद नहीं। हुँ?
हम्म। <laughs>
डॉक्टर, क्या आपने कभी किसी आत्मा को देखा है?
मैंने भगवान को भी तो नहीं देखा।
हाँ
अमन, दरवाजे पे कोई दस्तक दे रहा है।
हाँ,
तुम दरवाजा खोलते क्यों नहीं?
नहीं, कोई नहीं है बाहर, कोई नहीं है।
कोई कैसे नहीं अमन, दस्तक साफ सुनाई दे रही है।
मैंने कहा ना बाहर कोई नहीं है।
मैं खुद जाके देखती हूँ।
मैंने कहा ना तुम नहीं जाओगी, नहीं खोलोगी दरवाजा।
लेकिन तुम दरवाजा खोलने क्यों नहीं देते? आखिर बाहर है कौन?
देखा देखा, दस्तक बंद हो गई। कोई नहीं था बाहर, कोई नहीं था, कोई नहीं था।
Come on babes,
हाय।
सिर्फ हाय। ओ मैडम, मैं आपका ड्राइवर नहीं लवर हूँ। थोड़ा पप्पी शप्पी दो, थोड़ा गले लग के हाय करो।
और अगर मैं इनकार कर दूं तो?
तो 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 ठीक है, ये बाइक यहाँ से नहीं हिलेगी।
हाँ, क्यों?
Cause for the kick I need a kiss.
हम्म।
और गले लगने से ही इसका एक्सीलेटर ऑन होता है।
ओ।
यस।
मेरी बात को भूलना नहीं डॉक्टर, वरना पछताओगे, बहुत पछताओगे डॉक्टर।
हेलो।
अभी तक घर नहीं आए? बिजी हो?
नहीं,
बहुत डल साउंड कर रहे हो, क्या बात है?
यूं ही बस दिमाग भटक गया था,
अच्छा, कब तक आओगे?
बस अभी निकल ही रहा हूं। Hello hello Neha. Shit.
Neha, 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 क्या हुआ तुम्हें? नेहा, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही हो? नेहा, क्या हुआ तुम्हें?
बहुत तेज बुखार है।
लेकिन नेहा तो कभी बीमार नहीं पड़ती, अचानक इसे क्या हो गया?
पता नहीं माँ, अचानक घबराहट होने लगी, शरीर कांपने लगा, फिर क्या हुआ मुझे पता नहीं। जब होश आया तो पता चला बुखार है।
घबराने की जरूरत नहीं है पापा, छोटी सी बात है, शाम तक फीवर उतर जाएगा।
जब अमन ने हमें फोन किया तो हम तो परेशान हो गए, फिर तुम्हें देखा तो जान में जान आई।
अब तो हंसते बेटा, अरे मामूली सी बात है, चीयर अप।
नेहा, Neha, Neha, पापा, ये डॉक्टर बत्रा हैं।
नमस्ते।
Seven January two thousand five. Patient's name Doctor Aman's wife Neha, age twenty-six. Neha, मैं डॉक्टर बत्रा। भूली तो नहीं, याद है ना? Neha, patient is not responding. I'm uh, I'm going to try another approach. Neha, Neha, मैं डॉक्टर बत्रा हूँ, साइकेट्रिस्ट डॉक्टर बत्रा। अगर कोई ऐसी बात है जो तुम अपने हस्बैंड के साथ शेयर नहीं कर सकती तो मुझे बता सकती हो। नेहा, नेहा सुन रही हो ना? नेहा, ये कोई बीमारी नहीं है, कोई कोई बीमारी नहीं है ये।
ये तो मैं भी जानता हूं, ये कोई बीमारी नहीं है। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने आपको यहां बुला लिया।
नहीं, इसका इलाज किसी डॉक्टर के पास नहीं है। इसके अंदर तो एक अलग शक्ति है। इसकी आंखें मौत की कहानी सुना रही है। अमन, Neha वो नहीं जो तुम समझ रहे हो।
आप कहना क्या चाहते हैं?
She is possessed, Aman. She is possessed. किसी आत्मा ने तुम्हारी पत्नी का शरीर ओढ़ लिया है, उसकी सूझबूझ को अपने काबू में कर लिया है।
डॉक्टर, क्या हमारा प्रोफेशन हमें इस बात की इजाजत देता है कि हम इन बातों पर यकीन करें? और आज के इस मॉडर्न जमाने में जहां साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है।
एक मिनट डॉक्टर अमन, हर बात की, हर चीज की एक एक सीमा होती है जो मेडिकल साइंस की भी है। अब इंसान का दिमाग इस सीमा पर आकर रुक जाता है, इसका मतलब यह नहीं कि उस सीमा के आगे कुछ भी नहीं है। उस सीमा के आगे एक पूरी दुनिया है, एक ऐसी मिस्ट्री जो इंसान अभी तक सॉल्व नहीं कर पाया। देखो, मैं तुम्हारी बीवी के बारे में जो भी कह रहा हूं वो बिल्कुल सही है।
डॉक्टर, मेरी पत्नी को ठीक करने का कोई तो रास्ता होगा। मुझे किसी भी हालत में उसे ठीक करना है। प्लीज मुझे कोई रास्ता बताइए डॉक्टर, प्लीज।
अमन, इन राहों पर जो भटक जाते हैं ना, सिर्फ कुदरत ही उन्हें रास्ता दिखा सकती है, सिर्फ कुदरत।
तुम डॉक्टर होकर ऐसी बातें करते हो?
पापा, मैंने अपनी आंखों से नेहा की बिगड़ती हालत देखी है, इसलिए डॉक्टर बत्रा की बातों पर विश्वास कर रहा हूं।
बेटे, अगर डॉक्टर बत्रा का यही कहना है कि नेहा किसी आत्मा के घेरे में आ गई है तो उसका कोई इलाज तो होगा।
वही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं। यह सब मेरी गलती का नतीजा है। काश काश मैंने उन लोगों की बातें न मानी होती।
बेटे, जो बीत गया उसके बारे में सोचने से कोई फायदा नहीं। अब तो हमें यह सोचना है कि हम नेहा को कैसे ठीक करें।
अमन, भगवान के लिए कुछ करो, कोई ना कोई इलाज निकालो। नेहा की ये हालत मुझसे देखी नहीं जाती, मुझसे देखी नहीं जाती।
सुमन, Suman, Suman।
Check and mate.
ओ,
आप हार गए वकील साहब।
अरे भाई, आपने चाल ही ऐसी चल दी।
मेरी हर चाल में एक नया अंदाज होता है वकील साहब।
अच्छा, और हमारे हर अंदाज में एक नई चाल होती है।
वाह। <laughs> ए,
बहुत हो चुका, उठाओ ये पैसे। अब मैं तुम्हारी धमकियां सुनकर अपनी जिंदगी नहीं गुजारूंगा। तुम्हें जो करना था तुमने कर लिया।
शिवा,
इस बार मैं पोस्टमार्टम करूंगा और सही रिपोर्ट बनाकर पुलिस के हवाले कर दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अरे तुम लोगों की वजह से मेरा जीना हराम हो गया है।
अपने बारे में क्यों सोचते हो डॉक्टर? अपनी बीवी के बारे में सोचो।
मार दो उसे, ना मुझे अपनी फिक्र है ना अपनी बीवी की। लेकिन एक बात याद रखना, अगर हमें कुछ हुआ तो तुम लोगों में से भी कोई नहीं बच पाएगा। तुम सब जेल चले जाओगे, याद रखना।
ये तो गड़बड़ हो गई वकील साहब। अगर इसने सही रिपोर्ट पुलिस को दे दी तो हम सब फंस जाएंगे। कुछ कीजिए।
अब एक ही तरीका बचा है, मॉर्ग से बॉडी को गायब कर दो। ना बॉडी रहेगी, ना पोस्टमार्टम होगा, ना नई रिपोर्ट बनेगी।
अरे भाई तुम दोनों हो कौन? अरे मैंने तो आज से पहले तुम दोनों को देखा ही नहीं।
हम दोनों नए हैं, मतलब हम दोनों नया स्टाफ हैं। मॉर्ग की चाबी दे दीजिए।
मॉर्ग की चाबी दे दूं? अरे बाबूजी मॉर्ग की चाबी ऐसे कैसे दे दूं? क्यों जी?
हम ये डेड बॉडी जमा करना चाहते हैं।
अजी बॉडी जमा कराने के लिए थारे पास डॉक्टर की परमिशन है के?
आ, नहीं।
अजी फिर तो बॉडी जमा नहीं हो सकती। भाई यो बात है कि हमें भी बारह बजे के बाद मॉर्ग का दरवाजा खोलने की इजाज़त नहीं है। अब मैं भी क्या करूँ बताओ?
आप समझने की कोशिश कीजिए ना।
समझने की कोशिश तो मैं कर रहा हूँ जी।
दीदी आप ठीक हो गई, आपको होश आ गया।
अजय आप घबराइए ना, मैं करूंगा इंतजाम इसका तो।
लेकिन मुझे यहाँ क्यों रखा है? मुझे यहाँ से ले चलो, मैं घर जाना चाहती हूँ।
हाँ बेटी, जरूर ले जाएंगे, पहले तेरी तबीयत तो संभल जाए।
नेहा बिल्कुल ठीक हो गई है, वो घर जाना चाहती है।
अमन, ये सब क्या है? मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? मुझे घर जाना है, प्लीज़।
क्या हो गया? अरे क्या हो गया बताओ तो सही। अरे मुझे बताओ तो क्या हो...
ये जब अंदर आया तुम कहां थे?
जी मैं तो वहां ड्यूटी पे था बाहर।
तुमने इसे अंदर जाने क्यों दिया?
अजी एक तो वार्ड बॉय, दूसरी नर्स, और वो
वो वो कौन?
अजय वही वार्ड बॉय। अजय नो कहवा था कि मॉर्ग में लाश जमा करनी है। और हाँ दरोगा जी, वो रजिस्टर में एंट्री भी उसने करी थी।
वो लोग कितने टाइम से यहाँ काम करते हैं? हुँ?
जी वो तो पता नहीं, मैंने तो उन्हें उस दिन पहली बार देखा था।
पहली बार देखा था, फिर भी उन्हें मॉर्ग में जाने की इजाजत दे दी। कैसी ड्यूटी निभाते हो तुम? तुम्हें कब पता चला कि वो मर चुका है?
मैं बाहर मैं बाहर वार्ड बॉय को बातों में उलझा रही थी कि मुझे मुझे शिवा की चीख सुनाई दी।
फिर
अजय फिर वो नर्स भाग के अंदर चली गई और मैं मदद ढूंढने चला गया।
हम्म, ओके। उसके बाद क्या हुआ?
मैंने देखा शिवा की लाश पड़ी है। मेरी समझ में नहीं आया मैं क्या करूं। मुझे मुझे एक आहट सुनाई दी। मैंने मुड़ के देखा तो अविनाश जिंदा सही सलामत मेरे सामने खड़ा था।
बकवास कर रही हो तुम।
मैं बिल्कुल सच्ची कह रहा हूँ दरोगा जी, वो बॉडी नंबर तीन सौ बाईस ही था।
दिन में भी शराब पीता है तू?
हाँ जी कैसी बात करें दरोगा जी, आप दिन की बात कर रहे हो, मैंने तो आज तक रात को भी नहीं पी, माता जी की कसम।
लेकिन ये कैसे हो सकता है लैला? अविनाश मर चुका है।
वो मर कर भी जिंदा है। हमने हमने उसके साथ ऐसा सलूक किया है कि कि वो मौत के दरवाजे को पार करके वापस आ गया है। हमसे हमसे अपनी मौत का बदला लेने।
चुप बेवकूफ! जो खुद मर चुका है, एक बेजान लाश बन चुका है, वो किसी को क्या मारेगा? हाँ चल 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 उधर चल उधर देख सामने तेरा ये देख देख देखो तो देखो, इसी सांसें बंद हो चुकी है, इधर देखो।
अजी अजी दरोगा जी मैं अजी कब मेरे
और तू कहता है इसने मर्डर किया है।
अजी दरोगा जी मेरी बात तो समझने की कोशिश करो।
चुप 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 कर, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। हवलदार इस लाश का पंचनामा करो और बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दो।
जी साहब। जी।
सिद्धार्थ, मैं तुम्हें इस केस के बारे में कुछ जरूरी बात बताना चाहता हूं।
सिद्धार्थ, इसमें इतना परेशान होने वाली क्या बात है?
अजीब बात करती हो तुम। अमन ने झूठी पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनाकर मुजरिमों का साथ दिया, कानून के खिलाफ काम किया, और तुम्हें ये बात मामूली लगती है?
सिद्धार्थ, बात समझने की कोशिश करो। जीजू ने जो कुछ भी किया मजबूरी में किया।
कैसी मजबूरी?
अगर वो ये सब ना करते तो न जाने वो लोग दीदी के साथ क्या कर बैठते।
जज्बात और रिश्तों के लिए कानून की किताब में कोई जगह नहीं। अगर मैं चाहूं तो अमन के खिलाफ फौरन एक्शन ले सकता हूं।
मैं जानती हूँ सिद्धार्थ, तुम ऐसा नहीं करोगे, क्योंकि सच क्या है ये तुम समझ रहे हो।
समझ रहा हूं आरती, तभी तो खामोश हूं। लेकिन एक बात कह देता हूं, अगर मुजरिम जल्द पकड़े नहीं गए तो मजबूरन मुझे अमन के खिलाफ कोई एक्शन लेना पड़ेगा और उस वक्त मैं भूल जाऊंगा कि उसके साथ मेरा कोई रिश्ता है।
सिद्धार्थ, मैं सच कह रही हूँ, मैं ये शहर छोड़ के जाना चाहती हूँ। मुझे मेरा हिस्सा चाहिए।
क्यों डर गई?
पुलिस को उस नर्स की तलाश है जो उस रात मॉर्ग में थी। वो वार्ड बॉय मुझे अच्छी तरह पहचानता है। कभी भी कुछ भी हो सकता है। अगर हम पुलिस से बच भी जाते हैं तो अविनाश अविनाश की आत्मा हमें जिंदा नहीं छोड़ेगी।
दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। हम्म, कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो? अविनाश मर चुका है, समझी? मर चुका है अविनाश।
कौन मर चुका है?
इंस्पेक्टर साहब आप?
क्यों गलत वक्त पर आ गया?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। कहिए, कैसे आना हुआ?
आप पर इल्जाम है कि आपने गलत पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार करने के लिए डॉक्टर अमन को डराया और उनकी बीवी को मार डालने की धमकी दी।
कोई सबूत है तुम्हारे पास?
हम्म, सबूत डॉक्टर अमन ने खुद मुझसे कहा है।
<laughs> किसी के कहने से क्या होता है इंस्पेक्टर? सबूत लाओ, गवाह पेश करो और उसके बाद जो भी कुछ कार्रवाई करनी है वो करो।
और अगर आपने मुझ पर खामखा इल्जाम लगाने की कोशिश की तो मैं आप पर मानहानि का दावा ठोक सकता हूं।
हाँ जानता हूं, हमारे यहाँ कानून ने बहुत छूट दे रखी है, हर कुत्ते को भौंकने की इजाजत है।
इंस्पेक्टर, ये मत भूलो कि मैं भी कानून वाला हूं।
चिल्लाओ मत, मैं तुम लोगों को यहाँ चेतावनी देने आया हूँ। बिना मेरी इजाजत तुम लोग ये शहर छोड़कर नहीं जा सकते, और अगर जाने की कोशिश की तो ये क्या, इस शहर के सारे काले कोट वाले मिलकर भी तुम्हारी काली करतूतों पर पर्दा नहीं डाल सकेंगे।
देखा विक्रम, मेरी बात सही निकली। शाम तक मुझे मेरा हिस्सा पहुंच जाना चाहिए, वरना तुम जानते हो मैं क्या कर सकती हूँ।
ये तुमने अपनी क्या हालत बना ली है? क्या हो गया है तुम्हें?
तुम जल्दी से ठीक होकर घर आ जाओ। मैं बिल्कुल ठीक हूं।
लेकिन अमन, तुमने ये बहुत गलत किया, मुझे लाकर यहाँ रख दिया। और कौन ख्याल रखता होगा तुम्हारा? मुझे पता है तुम केयरलेस हो।
क्या करूं, केयर करने वाली जो घर पे नहीं है।
बस अब ज़्यादा बातें मत बनाओ, मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगी। मुझे घर ले चलो please।
Siddharth,
Hello,
Siddharth here, Laila की मौत हो चुकी है।
What?
वक्त से पहले सटिया गए हैं आप। शिवा और लैला की मौत ने डरा दिया है आपको।
विक्रम साहब, जब मौत सर पर तांडव करने लगती है ना तो अच्छे अच्छे की फट जाती है। मेरी बात मानिए, उन दोनों को अविनाश ने ही मारा है।
सब गलत है। जो खुद मरा हुआ है वो दूसरों को क्या मारेगा? मुझे लगता है ये किसी का षड्यंत्र है हमें डराने के लिए, किसी की चाल है।
यही बात आपने लैला से कही थी, मर गई ना वो।
अरे
इसी तरह हम दोनों का राम नाम सत्य होने वाला है।
तो क्या करें?
ओ, ओह,
आपके साथ ये शहर छोड़ के भाग जाऊं? भागने वालों में से नहीं हूं मैं। ये पूरी प्रॉपर्टी को पाने के लिए बहुत पापड़ बेले मैंने, छोड़कर नहीं जाऊंगा।
सच कह रहा है तू, ऐसे नहीं जाएगा, मरकर ही जाएगा साला।
मुझसे नेहा की हालत देखी नहीं जाती। जब से उसकी ऐसी हालत हुई है उसे सिर्फ दो बार होश आया है। और ताज्जुब की बात यह है कि पहली बार जब उसे होश आया तो शिवा मॉर्ग में मारा गया, और जब दूसरी बार होश आया तो लैला का मर्डर हो गया।
डॉक्टर अमन, पहली बार जब नेहा को होश आया था तब रात के एक बजकर ग्यारह मिनट हुए थे और कल रात भी वही एक बजकर ग्यारह मिनट।
एक बजकर ग्यारह मिनट।
हो ना हो ये एक बजकर ग्यारह मिनट एक ऐसी कड़ी है जो नेहा की जिंदगी और अविनाश की मौत को जोड़ती है। डॉक्टर अमन, तुम्हारी पत्नी की किस्मत का फैसला अब अविनाश की बीवी ही कर सकती है।
इस घर की किस्मत में रोशनी कम और अंधेरा ज्यादा लिखा हुआ है, इसीलिए अक्सर यहाँ बिजली चली जाती है। आप लोगों की बातों को सुनकर मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ, गलत पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनाकर आप लोगों ने एक सोई हुई आत्मा को जगा दिया है।
जी, हम आपका मतलब नहीं समझे।
वो इंसाफ लेकर रहेंगे। बहुत सिद्धि थे वो, जो कह दिया वो पत्थर की लकीर, और जो कर दिया वो तकदीर। जीते जी उन्हें हार बर्दाश्त नहीं हुई तो मरने के बाद कैसे होगी?
ये कैसी बातें कर रही हैं आप?
ये सिर्फ बातें नहीं, सच्चाई है, जिसका सबूत इस घर के तहखाने में दफन है। ये वही जगह है जहां अविनाश काली विद्याओं में सिद्धि प्राप्त करने की कोशिश किया करते थे।
ये जो काली विद्या यानी ब्लैक मैजिक?
जी हाँ, हर रात उजालों से दूर होकर वो अंधेरों में दूसरी दुनिया की तलाश किया करते थे और देर रात तक इस अंधेरे और सुनसान तहखाने में आत्माओं को बुलाकर उनसे बातें किया करते थे।
अजीब भयानक सी चीखें मेरी नींदें उड़ा दिया करती थी। अक्सर इस बात को लेकर हम दोनों के बीच में झगड़े हो जाते थे।
ओम नमः ह्रीं क्लीं चामुंडाय नमः। ओम नमः ज्वालाय ज्वालाय प्रज्वते। ओम नमः ज्वालाय ज्वालाय प्रज्वते। ओम नमः चामुंडाय चामुंडाय नमः। आयुष्मति भव।
ये वही जगह है बाबा जिसे आपको पवित्र करना है।
यहाँ का वातावरण देखकर लगता है कि ये जगह मनहूस है। यहाँ आत्माओं का वास है। इस जगह का शुद्धिकरण बहुत जरूरी है, तभी इन आत्माओं से छुटकारा पाया जा सकता है।
लेकिन महाराज, क्या आत्माओं से छुटकारा पाया जा सकता है? क्या इनका नाश हो सकता है?
अवश्य। जब आत्मा और शरीर का मिलन होता है तो उसे जीवन कहते हैं, और जब आत्मा शरीर से अलग हो जाती है तो वो मौत कहलाती है। लेकिन मौत संपूर्ण तभी होती है जब शरीर पूरी तरह नष्ट हो जाता है।
मतलब जब तक शरीर खत्म नहीं होता आत्मा को मुक्ति नहीं मिल सकती?
नहीं, कभी नहीं। आत्मा और शरीर बरसों तक एक होकर रहते हैं। इसी समय में शरीर को आत्मा से और आत्मा को शरीर से जो लगाव हो जाता है, उस लगाव को खत्म करने के लिए शरीर का भस्म होना बहुत जरूरी है।
इसका मतलब यह हुआ कि अविनाश की आत्मा से छुटकारा पाने के लिए उसके शरीर को जलाना जरूरी है।
वो अविनाश ही है। हाँ, मेरे पति है वो। आप लोगों का अंदाजा बिल्कुल सही है।
लेकिन ये आप इतने यकीन के साथ कैसे कह रही हैं?
उनकी हरकतें, उनकी आंखें, उनके उनकी बात करने का अंदाज, वो भी वो भी इसी तरह से मुझे देख के चीखने चिल्लाने लगते थे, बिल्कुल इसी तरह से।
मेरी पत्नी की जिंदगी अब आपके हाथ में है। अगर अविनाश की आत्मा को मुक्ति मिल गई तो मेरी पत्नी बच जाएगी।
हाँ, और अविनाश को मुक्ति दिलाने के लिए हमें हमें उसकी चिता को जलाना ही होगा।
हेलो,
मैं एडवोकेट खुराना बोल रहा हूँ। मुझे तुमसे एक जरूरी काम पड़ गया है, इसलिए मुझे तुमसे अभी इसी वक्त मिलना बहुत जरूरी है।
ऐसा कौन सा जरूरी काम आ गया वकील साहब जो आप सुबह होने का भी इंतजार नहीं कर सकते?
कुछ राज ऐसे होते हैं विक्रम, जो रात के अंधेरे में ही खोले जाते हैं। मैं भी एक ऐसी राज पर से पर्दा उठाना चाहता हूँ।
<laughs> कहीं डरकर आप शहर छोड़ के तो नहीं भाग रहे वकील साहब?
घबराओ नहीं विक्रम साहब, अकेले नहीं, तुम्हें भी अपने साथ लेकर जाऊंगा।
अच्छा तो जल्दी आइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं।
मौत से पहले पहुंच जाऊंगा।
अरे वकील साहब, आप अभी अभी तो आपने फोन किया था,
विक्रम, तीन चीजें कभी भी कहीं भी पहुंच सकती है: बुरी किस्मत, बुरा वक्त और मौत।
ये क्या कह रहे हैं आप?
आजकल हम लोगों का बुरा वक्त चल रहा है ना।
ऐसी कोई बात नहीं है, चलिए आइए, अंदर आइए।
नाकाबंदी है
अमन, ये एम्बुलेंस लेकर कहाँ जा रहे हो?
एक लाश का अंतिम संस्कार करने,
अमन, तुम्हें पता है कि ये केस अभी अधूरा है,
और वहां मेरी पत्नी की जिंदगी अधूरी है।
ये जुर्म है।
जुर्म है, अपनी पत्नी को बचाना जुर्म है। अगर अपनी पत्नी को बचाना जुर्म है तो आज मैं ये जुर्म करके रहूंगा।
मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा।
एक मिनट अमन, इंस्पेक्टर साहब, अविनाश की पत्नी ने परमिशन दे दिया, आप क्यों रोक रहे हैं?
अरे मैं ये बात कैसे मान लूं?
आप आप खुद बात कर लीजिए ना। एक मिनट।
खुराना साहब, मैं आपको बहादुर समझता था, लेकिन आप तो कायर निकले, शहर छोड़ के भाग रहे हैं।
जाना तो तुम्हें भी पड़ेगा विक्रम।
मैं नहीं जाऊंगा। और फिर मेरे जीवन की रेखा बहुत लंबी है वकील साहब, और फिर मैं मौत से भी नहीं डरता।
विक्रम, मौत किसके दरवाजे पे कब दस्तक दे दे ये कोई नहीं जानता।
ये आपने ठीक नहीं किया। कल को अगर कुछ हो गया तो हम अपने सीनियर्स को क्या जवाब देंगे?
उसकी नौबत ही नहीं आएगी। तुम जीप निकालो।
लगता है आज होश खो देने के मूड में हैं आप।
होश खो देने के मूड में नहीं, उड़ा देने के मूड में हूं। क्या हुआ, होश उड़ गए?
अब नहीं।
ओम की शक्ति इंसान को हर बुरी बला से बचाती है। इसे कभी अपने गले से मत उतारना।
ये तुम्हारा आखिरी पेग है। इस पेग के बाद तुम शराब को छोड़ दोगे और शराब तुम्हें।
अब अविनाश की आत्मा इस चौखट को पार करके अंदर नहीं जा सकेगी। अगर जाने की कोशिश भी करेगी तो ओम की शक्ति उसे जला के भस्म कर देगी।
ओम मानो भद्राः कृत्वो जन्तु विश्वदेवो अपिरतास देवानूचताः सदमिद विद्वै उदविः। ओम भद्रं। ओम सहस्रशिरिखा पुरख सहस्ता सहस्रपात सबुमी ग्वंग सतपितवाहा तिष्ठां कुलम। ओम
ऐसा लग रहा है जैसे ये पैग मेरे गले को चीरता हुआ गया है।
ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ था। तुम लोगों ने मुझे यही जहर दिया था ना?
तुम्हें नहीं, नहीं, ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता।
भाई होकर भाई को धोखा दिया, वो भी थोड़ी सी दौलत के लिए।
अमन, चिता को अग्नि दो ताकि इसकी आत्मा को शांति मिले।
मैं भी बहुत तड़पा था, बहुत जलन होती है ना छोटे।
एक बार फिर सोच लो, तुम कानून को अपने हाथ में ले रहे हो।
तो पहले कानून कहां था जब इसे मारा गया?
अब धीरे धीरे ये जहर अपना असर दिखाएगा और इस दुनिया से तेरा वजूद मिट जाएगा।
कमाल है, विक्रम की मौत भी उसी जहर से हुई।
जी हाँ, उसी जहर से जिस जहर से अविनाश की मौत हुई थी।
ताजुब की बात है सर।
या
इंसान जब शैतान बन जाता है तो उसका फैसला इंसान नहीं भगवान करता है। भगवान ने अपना फैसला कर दिया है। मेरे पति की आत्मा को शांति मिल गई होगी।
कुदरत का इंसाफ ऐसा ही होता है। वो जब इंसाफ करने पर आता है तो इंसान कुछ समझ नहीं पाता, बस इंसाफ हो जाता है।
अब ये केस भी उन्हीं फाइलों में दफन हो जाएगा जो अनसॉल्व रही हैं।
यस। भारती, क्या करती हो? रास्ता छोड़ो।
रास्ता छोड़ूंगी तो तुम मुझे फिर छोड़ के भाग जाओगे, इसलिए आज तो रास्ता नहीं छोड़ूंगी।
क्यों, आज क्या बात हो गई?
ये केस तो सॉल्व हो गया, लेकिन एक केस अभी बाकी है।
केस? कौन सा केस?
मेरा और तुम्हारा। अब और इंतजार नहीं होता।
तो शादी क्यों नहीं कर लेती?
किससे?
किससे क्या, मैं हूं ना।